नमस्कार, Ankita Ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ मूंग दाल का बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता। ये यहाँ मैंने ली है एक कटोरी मूंग दाल, धुली हुई मूंग दाल ली है। आप चाहे तो इसकी जगह छिलके वाली मूंग दाल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको मैंने पाँच छः घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था और दाल बिल्कुल अच्छे से फूल गई है। अब इसे एक मिक्सी जार में डाल देंगे और इसका बिल्कुल बारीक पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। इसमें हम डालेंगे दो हरी मिर्च, छः सात कलियाँ इसमें लहसुन डाल देंगे, एक छोटा टुकड़ा अदरक डाल देंगे। अब इसमें आधा गिलास पानी डालकर इसका बिल्कुल बारीक पेस्ट बना लेते हैं। और ये देखिए मूंग दाल को मैंने पीस लिया है, इसमें मैंने आधा गिलास पानी का इस्तेमाल किया है और इतना पतला हमें इसका बैटर बनाकर तैयार कर लेना है। अब इसमें आधा चम्मच नमक डाल देंगे या स्वाद अनुसार नमक डाल लीजिएगा और इसको बिल्कुल अच्छे से हमें मिक्स कर देना है। दोस्तों, अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और घंटी का बटन दबाकर उसे ऑल पे सेट कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तवा अच्छे से गर्म हो गया है। अब दो बड़े चम्मच भर के इस बैटर के हमें तवे पे डाल देने हैं और इसे हमें डोसे की तरह बिल्कुल पतला फैला देना है। ये नाश्ता बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इस पे हम थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल देंगे। बच्चे बड़े सभी को ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। अब हम थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे। अब हम इसके ऊपर डालेंगे आधा चम्मच देसी घी। आप इसकी जगह तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन घी से इस नाश्ते में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और अब हम डालेंगे इस पर बारीक कटा हुआ प्याज। अब इसके ऊपर थोड़ी सी बारीक कटी हुई गाजर डाल देंगे। ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनता है और थोड़ा ये सब्जियों के डालने की वजह से कलरफुल भी बन जाता है, जिससे बच्चों को भी ये बहुत पसंद आता है। अब थोड़ी सी कद्दूकस की हुई इसके ऊपर पत्ता गोभी डाल देंगे और एक चम्मच से सारी सब्जियों को अच्छे से फैला देना है ताकि सारी सब्जी अच्छे से फैल जाए, कहीं ज़्यादा कहीं थोड़ी ना रहे। अब इसे ढक्कन लगाकर दो तीन मिनट के लिए हमें पकाना है। ढक्कन लगाने से जो सब्जियां हमने इसमें डाली है वो भी थोड़ी सी पक जाएगी। तीन मिनट बाद ढक्कन को हटाकर चेक कर लेते हैं और देखिए ये बिल्कुल अच्छे से पक गया है। और ये देखिए हमारा जो है मूंग दाल का वेजिटेबल चिल्ला बनकर तैयार हो गया है। सुबह के नाश्ते में या शाम की हल्की फुल्की भूख में आप इसे बनाकर खा सकते हैं। और अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये नाश्ता बहुत ही हेल्दी है। आप इस नाश्ते को बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं, ये बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आता है। और इसके साथ मैंने बनाई है हरे धनिए की चटनी। आप चाहे तो इसे टमाटो सॉस के साथ भी खा सकते हैं। और एक बार मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ और ये देखिए कितना नरम बना है। अगर आपके घर में बुजुर्ग है तो आप उन्हें भी इसे बनाकर खिला सकते हैं। तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.